क्या आप भी एक इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं? अगर आप इंजीनियरिंग करना चाहते हैं या फिर पोस्ट ग्रेजुएट से पीजी करना चाहते हैं, आपके लिए एक अच्छा स्कॉलरशिप निकल कर आ रहा है, जिसमें कि कुल आपको 48,000 रुपये की राशि दी जाएगी। आपके सामने देखने को मिल रहा है ONGC scholarship portal, जहां पे जो है स्कॉलरशिप शुरू हो चुका है, जिसका डेट जो है 16 अक्टूबर से शुरू है और ये 30 नवंबर तक होने जा रहा है। हम आपको बता दें, इसमें जो है oil and gas corporation limited के तहत आपको जो है स्कॉलरशिप की राशि दी जाती है। यहाँ पे आप आसानी पूर्वक आवेदन कर सकते हैं। क्या कैसे करना है हम संपूर्ण जानकारी देंगे, लेकिन देने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को लाल दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह की अपडेट पाने के लिए। अभी आप देख सकते हैं आपके सामने इस तरह का जो प्रोस्पेक्टस खुला हुआ है, जहाँ पे एकेडमिक ईयर 23-24 के लिए, जहाँ क्लियरली देख सकते हैं ONGC scholarship scheme है, जहाँ स्कॉलरशिप वर्थ 48,000 आपको देने को देगा। यहाँ पे दे रहा है क्लियरली देखिए, engineering MBBS and master and degrees course in MBA यहाँ पे क्लियरली दे रखा है। साथ में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है समझिए, लेकिन उससे पहले यहाँ पे 50% of scholarship are reserve for girls student, यानी कि 50 इसमें जो है 50% स्टूडेंट की जो राशि है, 50% जो स्कॉलरशिप की राशि है वो पर्सनली लड़कियों के लिए इसके अंदर दिया गया है रिजर्वेशन। साथ में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है समझिए, student admitted to in academic year 23-24 के होने चाहिए, साथ में एकेडमिक ईयर जो है वो 23-24 के हैं तभी वो अप्लाई कर पाएंगे। मिनिमम 60% मार्क्स होना चाहिए उनके 12th में, और BA में यानी कि अंडर ग्रेजुएट में उनका 60% मार्क्स होना चाहिए ग्रेजुएशन में या फिर PG के लिए। और फिर दे रखा है यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप फुल टाइम कोर्स कर रहे हैं तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ में जो है आपका इनकम 4.5 लाख और साथ में जो है 2 लाख फॉर OBC general और EWS के लिए है, और साथ में ST SC के लिए 4.5 लाख यहाँ बताया रहा है। Gross family income of less than 4.5 for ST SC and 2 lakh for OBC general EWS। साथ में एज जो लिमिट है वो 30 ईयर ऑफ एज ऑन 16 अक्टूबर 2023 तक आपका जो है यहाँ पे 30 ईयर होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। इसकी डेट भी यहाँ पे दी हुई है। अब रही बात इसको अप्लाई करने के लिए करना कुछ नहीं है, यहाँ पे सिंपली जब आप आएंगे, लेकिन उससे पहले देख सकते हैं जितने भी लोग इससे पिछले साल भरे हैं एकेडमिक ईयर 21-22 के लिए, उन लोगों का देखिए यहाँ पे रिजल्ट भी अपलोडेड है। ऐसा नहीं है कि यह फर्जी है। जितने बार इन्होंने स्कॉलरशिप दिया है ONGC के माध्यम से सभी छात्र छात्राओं को, उसका रिजल्ट यहाँ पे उन्होंने अपलोड कर दिया है। अब रही बात, अगर आप एकेडमिक ईयर 23-24 के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं इंजीनियरिंग के लिए, PG के लिए, तो आप सिंपली अगर आप फर्स्ट टाइम आवेदन कर रहे हैं या फिर आप प्राइवेट स्कॉलरशिप आवेदन कर करके थक चुके हैं, अभी तक आपको एक बार भी पैसा नहीं मिला है, तो बिल्कुल आप यहां से आवेदन करके आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अप्लाई स्कॉलरशिप, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने 6 इस प्रकार से आ जाएगा। ये एकेडमिक ईयर 23-24 के लिए है, यूजी जनरल के लिए। अगर आप यूजी अंडर ग्रेजुएट के तहत आते हैं तो इस पर क्लिक करके देख लेंगे। अगर आप जो है यहाँ से जनरल से पीजी करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर लेंगे। ओबीसी के लिए यहाँ पे है, ओबीसी यूजी के लिए ये है, एसटी एससी पीजी के लिए ये है और यूजी के लिए ये है। हम अभी जनरल के लिए जाएंगे। सिंपली जब इस पर क्लिक करते हैं तो डेट ऑफ बर्थ क्या है वो बताया गया है, इसमें जो क्राइटेरिया है, साथ में इनकम क्या होना चाहिए 2 लाख पर है मिनिमम। यहाँ पे देख सकते हैं जेंडर जो है मेल फीमेल दोनों के अप्लाई कर सकता है। साथ में जो है क्या कैसे हर एक बात बताया गया है यहाँ पे, ये सभी चीज़ आप देख सकते हैं। आइए आपको हम जो है हिंदी में समझा देते हैं। हमने इसको हिंदी में कर लिया, आप समझिए। निशान है इंजीनियरिंग और MBBS विषयों के लिए उम्मीदवार को 12वीं कक्षा में न्यूनतम 60% अंक प्राप्त होने चाहिए। इसी तरह PG course यानी जियोलॉजी, जियोफिजिक्स, MBA के लिए यहाँ पे क्लियरली बताया गया है ग्रेजुएशन में 60% अंक जरूरी है। ग्रेडिंग प्रणाली के 10 अंक पैमाने में न्यूनतम 6.0 के समग्र ग्रेड बिंदु औसत होंगे। यहाँ पे यह भी बताया गया अवधि यह केवल पूर्णकालीन नियमित छात्रों के लिए लागू होगा। अब यहाँ पे दे रहा है कृपया ध्यान दें, दस्तावेज अपलोड के अनुभाग में निम्नलिखित दस्तावेज को संकलन किए जाने हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे वो यहाँ बताया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। साथ में यह भी बताया गया है 2 से 12 अनिवार्य दस्तावेज हैं। ये जितना भी दस्तावेज यहाँ दिया गया है वो आपको देने होंगे, जैसे कि प्रवेश रसीद, आवेदक की फोटो, जाति प्रमाण पत्र, वार्षिक आय प्रमाण पत्र, आयु का प्रमाण पत्र जिसको आप डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट बोलते हैं, कक्षा 12वीं की अंक तालिका यानी कि मार्कशीट, कॉलेज का घोषणा पत्र, साथ में कॉलेज का आईडी प्रूफ, 100 उपकरण और जो है ECM form. अब रही बात, और यहाँ पे जो है पैन कार्ड है, साथ में ग्रेजुएशन का मार्कशीट भी है। इसको अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको दो चीज़ से गुजरना होगा, एक घोषणा पत्र और एक जो है यहाँ पे उपक्रम जिसको हम जो है अंडरटेकिंग बोलते हैं। जब घोषणा पत्र पे क्लिक करेंगे आपके सामने जो है एक PDF download हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आप देख सकते हैं, जिसको हम डिक्लेरेशन बोलते हैं। ये डाउनलोड होने के बाद इसको आप एक बार खोल के देख लें ये क्या कह रहा है। PDF खुलने के बाद आपके सामने इस प्रकार से आएगा, जो कि आपको अंडरटेकिंग करवाना है अपने कॉलेज से, अपने इंस्टीट्यूट से, जहां आपको सब कुछ भरना है। और जो है भरने के बाद इसको ये जो है प्रिंसिपल से जो है आपको या फिर इंस्टीट्यूट से जो है मोहर के साथ इसको आपको भरना है, साथ में इसको ले लेना है और एक कॉपी अपने पास रखना है, एक कॉपी इसके साइट पर अपलोड होगा। दूसरा अंडरटेकिंग फॉर्म, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक और फॉर्म आ जाएगा अंडरटेकिंग का, इसको भी सेव कर लेंगे और इसको भी डाउनलोड कर कर इसको देख लेंगे इसमें क्या कह रहा है। ये भी आपको जो है यहाँ पे एक आपको पासपोर्ट साइज़ का फोटो डालना होता है, साथ में जो है ये भी आपको आपके स्कूल और कॉलेज से करवाना होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसको भरने के बाद, ये करने के बाद आपको स्टिक मार्क पे क्लिक करना है, अप्लाई पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से जो है फॉर्म खुलकर आ जाएगा, जहाँ पे आपको जो है क्लियरली जो है आपको जो है 6 स्टेप में आपको फॉर्म फिल करना होता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। पहला आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन देना है, जहां पे आपका नाम, आपका कैटेगरी, आपका Citizenship, date of birth, email ID, mobile number, father का नाम और जो है एनुअल इनकम देना होता है। दूसरा आता है आपका एड्रेस, जो कि आपका पता देना है। फिर उसके बाद क्वालिफिकेशन, उसके बाद फाइनेंशियल देना है, उसके बाद बैंक डिटेल्स देना है, उसके बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, उसके बाद आप फॉर्म को सबमिट कर पाएंगे। इस फॉर्म को भरने में किसी भी तरह के जो है आवेदन शुल्क नहीं लग रहा है, ऐसा इसके वेबसाइट पर यहाँ पे बताया गया तो नहीं है, लेकिन ऐसा कहीं भी इसके पेमेंट के बारे में कोई अपडेट नहीं है। अदरवाइज़ आप उसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। इसके पिछले साल का भी अगर आप रिजल्ट देखना चाहते हैं इस पर क्लिक कर कर आप रिजल्ट भी देख सकते हैं, क्योंकि बहुत ऐसे छात्र छात्राओं का जो है सिलेक्शन हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। उम्मीद करते हैं हमारा यह वीडियो, हमारा यह अपडेट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। कहीं ना कहीं आप इस फॉर्म के माध्यम से स्कॉलरशिप का लाभ ले पाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।